StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
बचपन से हमने सुना है कि जून 21 पूरे साल का सबसे लंबा दिन होता है और रात सबसे छोटी होती है। क्या आपने कभी सोचा है कि ऐसा क्यों होता है? तो दरअसल इसके पीछे सन और अर्थ का एक बहुत मैजिकल फिनोमिना है। तो आज के वीडियो में अपने एक बेसिक कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे जो ना सिर्फ आपकी जनरल नॉलेज के लिए इंपॉर्टेंट है, बल्कि यूपीएससी में मल्टीपल टाइम उससे क्वेश्चन ऑलरेडी पूछे गए हैं। बल्कि एक बार तो यूपीएससी में डायरेक्ट ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून को सन को लेकर जो है इसके पोजीशन को लेकर क्वेश्चन पूछ लिया गया था अर्थ के कॉन्टेक्स्ट में। तो आइए ये जो सन और अर्थ का एक मैजिकल फिनोमिना है इसको समझते हैं। तो ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून अगर मैं इसकी एक एस्ट्रोनॉमिकल टर्म की बात करूं तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में इसको दरअसल summer solstice बोलते हैं, राइट है। अच्छा, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर इस कॉन्सेप्ट को अगर हम समझें तो जो आपकी अर्थ है उसको दरअसल हमने दो बराबर भागों में बांटा हुआ है। जो उत्तरी हिस्सा है इसको हम नॉर्दर्न हेमिस्फीयर बोलते हैं एंड जो आपका बेसिकली दक्षिणी हिस्सा है इसको हम साउदर्न हेमिस्फीयर बोलते हैं, राइट है। दरअसल जब सूर्य की किरणें उत्तरी हिस्से की तरफ सीधी पड़ती हैं तो माना जाता है कि उत्तरी हिस्से में यानी कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में समर्स हैं एंड उसी दौरान जो आपका साउदर्न हेमिस्फीयर होता है उसमें विंटर्स होते हैं, राइट है। एंड क्योंकि आप लगातार जो है मौसम एक्सपीरियंस करते आ रहे हैं तो यू ऑलरेडी नो कि जून में जो है यहाँ पर गर्मी होती है। भारत नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के अंदर है, जून में गर्मी होती है, राइट है। तो इसलिए हमने इसको एक जो टर्म दे दी है वो बेसिकली दे दी है summer solstice, राइट है। ये एक एस्ट्रोनॉमिकल टर्म है। अब देखिए, ज़रूरी नहीं है कि ये हमेशा जून 21 को ही सबसे लंबा दिन हम एक्सपीरियंस करते हैं। ये जून 20 भी हो सकता है, जून 22 भी हो सकता है। डिपेंड करता है कि ईयर कौन सा है एंड आप कौन से टाइम जोन में रह रहे हैं, राइट है। लेकिन एक बार बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया तो आपको काफ़ी मज़ा आएगा इस चीज़ को जानने में। तो दरअसल एस्ट्रोनॉमिकल अगर हम देखें तो सीजन जो है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में वो चार होते हैं, राइट है। जब हम मेट्रोलॉजिकल सेंस में बात करते हैं तो जो seasons होते हैं वो आपके टेम्परेचर के बेस पे, आपके जो है बेसिकली रेन पैटर्न के बेस पे, या फिर जो आपका प्रेशर सिस्टम है उसके बेस पर डिवाइड किए जाते हैं। यहाँ पर एग्जैक्ट डेट दे दी जाती है कि जैसे ही समर जून 21 को जो सूर्य की किरणें हैं, राइट है, वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जो आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है उस पर सीधी पड़ती है, तो मतलब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में समर्स यानी कि गर्मियों की शुरुआत हो चुकी है एंड यानी कि जो आपका साउदर्न हेमिस्फीयर है उसमें विंटर्स की शुरुआत हो चुकी है, राइट है। एंड इसीलिए जो ऑस्ट्रेलिया है, राइट है, उसमें जो क्रिसमस मनाया जाता है वो गर्मियों में मनाया जाता है। ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ दिसंबर, राइट है, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ दिसंबर यानी कि जो आपका नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है इसमें सर्दियां हैं, राइट है। लेकिन सेम डेट को जो ऑस्ट्रेलिया है वहां पर तो गर्मी है, दैट्स वाई वहां पे क्रिसमस जो है गर्मियों में सेलिब्रेट होता है।
इसको समझते हैं। देखिए, अर्थ की दो इंपॉर्टेंट मूवमेंट्स के बारे में आपको पता होना चाहिए। पहला है रोटेशन। जो अर्थ है वो अपने एक्सिस पर क्या है, रोटेट करती रहती है, राइट है। इस रोटेशन की वजह से ही हम दिन और रात को एक्सपीरियंस करते हैं। जो भी हिस्सा सूर्य के सामने पड़ता है, राइट है, उसको क्या है, सन की डायरेक्ट लाइट मिलती है, राइट है। एंड इस वजह से यहाँ पे जो है आप डे एक्सपीरियंस करते हो। जो अपोजिट वाला बेसिकली हिस्सा है यहाँ पर अंधेरा रहता है तो हम नाइट को एक्सपीरियंस करते हैं। यानी कि अगर आपसे पूछा जाए, राइट है, कि बेसिकली डे और नाइट के पीछे कौन सा कॉन्सेप्ट है, तो आप कहेंगे रोटेशन। दूसरा मूवमेंट भी इंपॉर्टेंट है, उसको बोलते हैं रिवॉल्यूशन, राइट है। तो आपको पता है कि जो सूर्य है वो केंद्र में है एंड जो अर्थ है उसके चारों तरफ क्या है, रिवॉल्व करती है। परफेक्ट है। एंड दरअसल यहाँ पे एक और चीज ध्यान रखिएगा कि जो बेसिकली जैसे मैंने यहाँ पे तो आपको एक स्ट्रेट लाइन दिखा दी, ठीक है, तो अर्थ अपने एक्सिस पर सिर्फ स्ट्रेट नहीं है बल्कि वो थोड़ी सी क्या है, टिल्ट है। बेसिकली अर्थ का एक्सिस ये है और ये झुकी हुई अर्थ इस झुके हुए एक्सिस पे क्या है, रोटेट करते हुए सूर्य के चारों तरफ रिवॉल्व करती है। एंड इसकी वजह से ये जो रिवॉल्यूशन है, राइट है, इसकी वजह से जो seasons हैं उनमें अलग-अलग चेंज हमें देखने को मिलता है, क्योंकि झुका हुआ हिस्सा जो सन की तरफ है वो ज़्यादा सनलाइट जो है बेसिकली प्राप्त करता है, जिसकी वजह से वहाँ पे टेम्परेचर एंड प्रेशर की अलग कंडीशंस बन जाती हैं, वहाँ का क्लाइमेट अलग होता है। एंड जो हिस्सा सन से ज़्यादा पीछे है, राइट है, वहाँ की क्लाइमेटिक कंडीशंस अलग होती हैं। इसी को अगर आपने समझ लिया तो जून 21 को सबसे लंबा दिन क्यों होता है ये भी आप समझ जाएंगे। तो ध्यान रखिएगा कि ये जो अर्थ का टिल्ट है ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। चलिए अब एक ऐसी सिचुएशन को इमेजिन करते हैं कि टिल्ट ना ही हो, मैं क्या हो कि जो बेसिकली आपकी अर्थ है वो एकदम सीधे हो। तो देखिए दिस इज इक्वेटर, राइट है, 0 डिग्री पर सूरज की जो किरणें हैं वो आपके नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में और साउदर्न हेमिस्फीयर में बराबर मिलेंगी, परफेक्ट है, जिसकी वजह से आप देखेंगे कि डे लाइट जितना मिल रहा है वो सबको बराबर मिल रहा है, टेम्परेचर यानी कि सबको बराबर मिल रहा है, ऑलमोस्ट, राइट है। तो आप देखोगे जो क्लाइमेट हमें डिफरेंट डिफरेंट देखने को मिलता है, जिसकी वजह से फ्लोरा फ्योना डिफरेंट डिफरेंट देखने को मिलता है, जो बायोडाइवर्सिटी हम देख पाते हैं शायद वो नहीं देखने को मिलता। वाई? क्योंकि पूरे अर्थ पर एक यूनिफॉर्म टाइप का क्लाइमेट होता तो एक सिमिलर टाइप ऑफ बायोडाइवर्सिटी का एवोल्यूशन जो है यहाँ पे होता, राइट है। तो देखिए दिन रात तो अभी भी होगा, वाई? क्योंकि रोटेशन तो अभी भी चल रहा है, बट क्योंकि बराबर हिस्से को ही लाइट मिल रही है तो क्लाइमेटिक कंडीशंस यहाँ पे यूनिफॉर्म होती। बट ऐसा नहीं है क्योंकि अर्थ हमारे क्या है, टिल्ट है, राइट है।
अब देखिए ये वो वाली लाइन है जो बेसिकली आपको क्या है, बेसिकली, अ, सूरज की तरफ का हिस्सा दिखाती है, लेकिन अर्थ हमारे क्या है कुछ इस तरीके से रोटेट है, राइट है, इस तरीके से टिल्ट है, माफ कीजिएगा। तो यानी कि अब जो लाइट मिल रही है वो कुछ इस तरीके से मिल रही है, परफेक्ट है। तो अब इसको थोड़ा सा समझते हैं डिटेल में, यहाँ पे आ जाइए। अब यहाँ पे देखिए, दिस इज योर इक्वेटर, ये आपका जो है अंटार्कटिका सर्कल है, ये आपका जो बेसिकली है आर्कटिक सर्कल है, करेक्ट है। जब इसका झुकाव अपने टिल्ट की वजह से वो पोजीशन में आ जाता है कि जो आपका नॉर्दर्न हेमिस्फेयर है वो ज्यादा झुका हुआ है सन की तरफ, ठीक है, तो बेसिकली आपके इस हिस्से को ज्यादा लाइट मिल रही है, परफेक्ट है। और आप देखेंगे जो आपका आर्कटिक सर्कल है ये कंप्लीटली क्या है, सन की रोशनी में है, इल्यूमिनेट है, राइट है। जबकि ये वाला जो हिस्सा है ये बेसिकली क्या है, सन की दूसरी साइड में चला गया, या आप कहेंगे कि ये हिस्सा वहां पे है जहाँ इसको सन की लाइट नहीं मिल पाती, दैट्स वाई यहाँ पर क्या है, अंधेरा रहता है। परफेक्ट है, ये समझ में आया। अब देखो हम अपने ना सारे seasons को थोड़ा सा समझते हैं अपनी पहली कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखते हुए। क्या रोटेशन की वजह से डे एंड नाइट होता है, रिवॉल्यूशन की वजह से आपके सीजन चेंज होते हैं और उसमें इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है अर्थ का टिल्ट होना अपने एक्सिस पे। परफेक्ट है। अब यहाँ पे देखिए, अगर आप बेसिकली स्टार्ट करते हैं यहाँ से, ठीक है, देखेंगे ये क्या है 21 जून है, summer solstice, यानी कि अर्थ ऐसे झुकी हुई है, तो आप देख रहे हो नॉर्दर्न हेमिस्फेयर, राइट है, जो आपका नॉर्दर्न हेमिस्फेयर है उस पे क्या है, ज्यादा लाइट आपको देखने को मिल रही है। परफेक्ट है। ये वाला जो आपका हिस्सा है यहाँ पर क्या है, कंप्लीटली आपको जो है लाइट देखने को नहीं मिलेगी, और ये वाला जो आपका हिस्सा है, राइट है, यहाँ पे हमेशा रोशनी देखने को मिलेगी। इसके बाद आ जाता है आपका मार्च 21, या फिर अगर हम वैसे चले जून से सितंबर आ जाता है, ठीक है। 21 जून से माना गया कि गर्मियां शुरू हो गई, अब 23 सितंबर में जो है आपका बेसिकली एक बेसिक मौसम हो जाता है, राइट है, क्योंकि यहाँ पर जो सन की रेज हैं वो इक्वेटर पर डायरेक्ट पड़ रही हैं, ठीक है, इक्वेटर पर डायरेक्ट पड़ रही है। इसके लिए जो टर्म है वो है इक्विनॉक्स, राइट है। इसके बाद देखिए 22 दिसंबर आ जाएगा। अब, अब अगर 22 दिसंबर की बात करेंगे तो अब यहाँ पर वापस आइए, यहाँ पर अब जो है बेसिकली ये सन से दूर हो गया है एंड ये जो है सन के पास हो गया है, यानी कि अब नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में क्या है, सर्दियों की शुरुआत हो चुकी है और जो आपका साउदर्न हेमिस्फेयर है यहाँ पे गर्मियों की शुरुआत हो चुकी है, ठीक है। तो ये देखेंगे यहाँ पे आपके विंटर्स आ गए, आपको पता है 22 दिसंबर भारत में सर्दियाँ होती है because we are in the northern hemisphere, right है। एंड देन वापस से जब 21 मार्च आता है तो एक बसंत ऋतु जैसा मौसम हो जाता है। वाई? क्योंकि फिर से इक्वेटर पे जो है अब आपकी कहेंगे सूरज की किरणें जो है पड़ रही है, है ना, और यहाँ पे जो है एक सामान्य सा मौसम देखने को मिलता है। तो अब आपको समझ में आया होगा दिन और रात का कॉन्सेप्ट तो कर दीजिए अलग, वो तो अर्थ का अपना जो है रोटेशन है, ठीक है।
लेकिन जो सीजन में चेंज होता है उसका कारण है कि जो सर, जो अर्थ है वो टिल्ट होकर जो सूरज के चारों तरफ चक्कर लगाती है, जिसकी वजह से अर्थ को डिफरेंट तरीके से जो है सन की रेज मिलती है, जिसकी वजह से टेम्परेचर जो आपका प्रेशर है उसमें डिफरेंस होता है, राइट है। चलिए अब ये ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून इसको मोर डिटेल में देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे बेसिकली ये आपका आर्कटिक सर्कल है, परफेक्ट है। देखो ये जो आपका नॉर्थ पोल है ना, अब जब ये हमेशा रोटेट करेगा तो देखो ये हिस्सा तो जब घूमेगा और यहाँ आएगा इसमें अंधेरा हो जाएगा, लेकिन ये वाला हिस्सा तो घूमने के बावजूद भी हमेशा सन की लाइट में ही है। इसीलिए फिर कह दिया जाता है कि भाई जो आपके ध्रुव होते हैं, जो आपके पोल होते हैं, वहाँ पर छः महीने दिन और छः महीने रात होती है, राइट है। तो बेसिकली जो ग्रीनलैंड है जैसे, वहाँ पे आपको मिडनाइट सन भी देखने को मिल जाएगा, बड़ा डिफरेंट टाइप का जो है एक वहाँ पे ये दिखाई देता है। अब देखिए इक्वेटर से लेकर ये जो आपका बेसिकली पूरा हिस्सा है आर्कटिक सर्कल तक, 90% ऑफ द वर्ल्ड पॉपुलेशन यहीं पर रहती है, परफेक्ट है। बाकी के 10% यहाँ रहती है। ये 90% ऑफ द जो पॉपुलेशन है, ये जब बेसिकली सन की रेस, राइट है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जो आपका ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है इस पर डायरेक्ट पड़ती है, तो जो जून 21 या जून 20 या फिर जून 22 इसको longest day of the जो है ईयर के रूप में एक्सपीरियंस करती है। लगभग साढ़े तेरह घंटे डे लाइट जो है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर मिलती है। इक्वेटर पर लगभग 12 घंटे लाइट हो जाती है। एंड जैसे जैसे आप मूव करेंगे southward Tropic of Capricorn and Antarctica circle पे, तो यहाँ पे साढ़े दस घंटे लाइट है और यहाँ पे जीरो आवर जो है डे लाइट आपको देखने को मिलेगी, परफेक्ट है। जबकि यहाँ आप देखोगे तो 24 घंटे आपको लाइट देखने को मिल जाएगी, क्योंकि रोटेशन करने के बावजूद ये तो हमेशा सन की साइड ही है ना, राइट। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि जून 21 नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्यों एक सबसे लंबा दिन होता है। सूरज की सीधी किरणें ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे पड़ती हैं बिकॉज सन की तरफ जो है अर्थ ऐसे टिल्ट है और साढ़े तीस डिग्री का बेसिकली यहाँ पे axial tilt देखने को मिलता है। एंड बेसिकली यहाँ पे लगभग साढ़े तेरह घंटे की डे लाइट आप रिसीव करते हो, परफेक्ट। तो इसी कॉन्सेप्ट के बेस पर यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछे हुए थे, इसको क्लियर कर लीजिएगा। एंड अगर इसी तरीके से एंगेजिंग वे में बहुत ही ज़्यादा मतलब, अ, पिक्चर्स के माध्यम से इस एड और टेक का फ़ायदा उठाते हुए आप पढ़ना चाहते हैं तो हमारे स्टार फैकल्टीज़ के साथ हमारे P2I बैच यानी कि प्रीलिम्स टू Interview में पढ़ सकते हैं। फीस में आपको एक बहुत बड़ा डिस्काउंट मिलेगा अगर आप यूज़ करेंगे डिस्काउंट के लिए faculty coupon code that is Prachi live. And सिर्फ इतना ही नहीं, जीएस की प्रिपरेशन तो करनी ही है, तीन लैंग्वेजेस में ये आपको मिल रहा है।
ऑप्शनल की भी प्रिपरेशन करनी है, जो बेस्ट एट ऑप्शनल्स हैं वो बहुत ही अफोर्डेबल फ़ी पर आपको मिल रहे हैं। जो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जून है that is the last date, तो उसको ध्यान रखिएगा। एंड इसमें से किसी भी ऑप्शनल को आप चुन सकते हैं सिर्फ thirteen thousand nine hundred ninety nine rupees में। फैकल्टी कोड यूज़ करना है प्राची लाइव, राइट। तो यहाँ पर देखिए मैं आपसे लेती हूँ विदा, और साथ ही अगर आप हमारे कोर्स के बारे में कुछ भी पूछना चाहते हैं मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल में पूछ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए हैं, वहाँ पे कॉल कर सकते हैं। और जो क्वेश्चन मैंने आपको स्टार्टिंग ऑफ द वीडियो में दिखाए थे, if you want to practice, तो मुझे मेरे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर सकते हैं, मैं शेयर कर दूंगी। एंड साथ ही इसका पीडीएफ भी मैं वहाँ पे आपके साथ शेयर कर दूंगी। जल्द मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you so much everyone, जय हिंद।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।